हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल net jrf adda में। फ्रेंड्स, मैं सोनम और आप सब कैसे हो? आई हो कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम फिर से बात करेंगे PhD ADMISSION की एक न्यू नोटिफिकेशन के बारे में। और फ्रेंड्स, ये जो नोटिफिकेशन इश्यू की गई है ये एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से इश्यू की गई है और इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस होगी फ्रेंड्स, तो ऐसे कैंडिडेट्स है जो ओनली पीजी क्वालिफाइड हैं तो उनको एंट्रेंस एग्जाम प्लस इंटरव्यू देना होगा। और ऐसे कैंडिडेट्स है जो इस बार नेट का एग्जाम दिए थे जून सेशन वाली जो इस बार फिर से हुई है अगस्त में फ्रेंड्स, तो उसमें जो आपका आंसर किया है अभी तो रिजल्ट आया नहीं है, पर रिजल्ट आएगा तो उसमें आपके तीन कैटेगरी में इस बार डिवाइड होंगे। ऐसे कैंडिडेट फर्स्ट में होंगे जो जेआरएफ क्वालिफाइड होंगे, सेकंड में वो जो ओनली नेट क्वालिफाइड होंगे और थर्ड में ऐसे कैंडिडेट्स जो नेट भी क्वालिफाइड नहीं होंगे पर नेट के नियर उनका मार्क्स आया होगा, तो वो तीनों कैटेगरी के कैंडिडेट्स है फ्रेंड्स ओनली इंटरव्यू दे करके एडमिशन ले सकेंगे किसी भी यूनिवर्सिटी में। और इसमें तो बोला ही गया है और भी अदर यूनिवर्सिटी की आएगी तो उसमें भी ओनली इंटरव्यू के ज़रिए उनका एडमिशन हो जाएगा। और इसमें फ्रेंड्स पीजी अपीयरिंग स्टूडेंट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, पर फ्रेंड्स इसमें एक प्रॉब्लम क्या है अपीयरिंग वालों की, अभी तो कर सकते हैं और एंट्रेंस एग्जाम में इंटरव्यू दे सकते हैं, पर एडमिशन के टाइम फ्रेंड्स उनका जो रिजल्ट है वो ज़रूरी होगा। तो यदि आपका एडमिशन के वक्त उससे पहले आ जाता है रिजल्ट तो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। और इसमें सबसे अच्छी बात है कि इसमें पैंतीस विषयों में आवेदन का मौका है फ्रेंड्स, तो काफ़ी फ्रेंड्स के को इसमें मौका मिलेगा फ्रेंड्स, और इसके लिए ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। और इस फॉर्म को अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है तो चौदह अक्टूबर है। तो फ्रेंड्स इसके बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन है चलिए इस पर डिटेल से बात करते हैं। उससे पहले बता दें, यदि आप मेरे क्लास में नए हैं तो इस तरह की नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। और फ्रेंड्स यदि आप हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो आज ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और फ्रेंड्स यदि आप भी अपने स्टेट से रिलेटेड नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपने स्टेट और यूनिवर्सिटी का नाम ज़रूर टाइप करके बताइए। तो फ्रेंड्स चलिए इसके बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन है उस पर हम डिटेल से बात करते हैं। तो ये है फ्रेंड्स इस यूनिवर्सिटी की नोटिफिकेशन। ये यूनिवर्सिटी है आपकी पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय रायपुर। और फ्रेंड्स इसमें बात करें तो ये रायपुर में आपके अठारह सितंबर 2024 की इसकी नोटिफिकेशन इशू की गई है। और इसमें बात करें तो ये ये जो लास्ट डेट है तो चौदह अक्टूबर है, अठारह सितंबर से लेकर के। और इसमें बोला गया है आवेदन पत्र आपके शोध केंद्र में ऑफलाइन भी जमा किया जा सकता है और जो शोध केंद्रों की सूची वेबसाइट पर उपलब्ध है। और फ्रेंड्स आवेदन पत्र डाक के माध्यम से भी संबंधित शोध केंद्रों को निर्धारित तिथि तक ही प्रेषित किया जा सकता है। इसके अलावा यहाँ कुछ दिया गया है कि प्राप्त आवेदन पत्रों को सूचीबद्ध कर समस्त शोध केंद्रों द्वारा दिनांक उन्नीस अक्टूबर 2024 तक उप कुलसचिव परीक्षा विभाग पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय रायपुर को उपलब्ध कराया जाना सुनिश्चित किया जाएगा। और इसके अलावा फ्रेंड्स जो आपकी एप्लीकेशन चार्ज रहेगी तो वो एक हज़ार रुपये है। कोई भी किसी भी कैटेगरी का स्टूडेंट हो सबकी एक हज़ार ही दिया गया है। और फ्रेंड्स जो आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा तो ये ऑनलाइन मोड से होगा, तो आपके इसमें फिफ्टी क्वेश्चन बनेंगे, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपके रिसर्च मेथोडोलॉजी के बनेंगे, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपके बनेंगे फ्रेंड्स सब्जेक्ट से।
इसके अलावा बात करें तो यहाँ कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया, इसको देख लेना। अब हम बात करते हैं सीधा सब्जेक्ट डिटेल्स पर। तो इसमें आपके थर्टी फाइव सब्जेक्ट टोटल हैं। देखिए इंग्लिश और यहाँ इसके रिसर्च सेंटर भी दिए गए हैं। जैसे इंग्लिश है, इंग्लिश सब्जेक्ट में फोर रिसर्च सेंटर दिए गए हैं। हिंदी सब्जेक्ट भी है जिसमें सबसे ज़्यादा रिसर्च सेंटर दिए गए हैं नाइन। संस्कृत सब्जेक्ट भी है वन सेंटर है, लिंग्विस्टिक भी वन सेंटर है और फिलोसफी में आपके वन सेंटर है। लाइब्रेरी में फ्रेंड्स आपके लाइब्रेरी साइंस में वन रिसर्च सेंटर है और इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट भी है जिसमें आपके फोर रिसर्च सेंटर हैं। सोशियोलॉजी में टू सेंटर है, जियोग्राफी में थ्री सेंटर है, हिस्ट्री में वन सेंटर टू सेंटर है, एंशियंट इंडियन हिस्ट्री में आपके वन सेंटर है, पॉलिटिकल साइंस में आपके थ्री सेंटर है, साइकोलॉजी सब्जेक्ट भी है जिसमें टू सब्जेक्ट टू सेंटर है, फिजिक्स में आपके टू सेंटर हैं और फ्रेंड्स केमिस्ट्री सब्जेक्ट भी है जिसमें थ्री सेंटर हैं, जियोलॉजी में आपके टू सेंटर हैं, मैथमेटिक्स में आपके थ्री सेंटर हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स में आपके वन सेंटर है, कंप्यूटर साइंस में आपके टू सेंटर हैं। फ्रेंड्स बॉटनी सब्जेक्ट भी है जिसमें आपके फोर सेंटर हैं, जूलॉजी में आपके थ्री सेंटर हैं, एंथ्रोपोलॉजी में आपके वन सेंटर है, बायोसाइंस है माइक्रोबायोलॉजी जिसमें भी वन वन सेंटर है, बायोकेमिस्ट्री सब्जेक्ट भी है जिसमें टू सेंटर है, बायोटेक्नोलॉजी में आपके वन सेंटर है, कॉमर्स सब्जेक्ट भी है फ्रेंड्स तो इसमें भी काफ़ी दिया गया है, जैसे काफ़ी कॉमर्स सब्जेक्ट मेरा भी है फ्रेंड्स जिसमें आपके सिक्स सेंटर हैं और सब आपके रायपुर के ही हैं। और देखिए मैनेजमेंट सब्जेक्ट है और पॉलिटिकल एजुकेशन जिसमें वन वन सेंटर है, होम साइंस में आपके टू सेंटर हैं, डिफेंस स्टडीज़ में वन सेंटर है, लॉ में टू सेंटर है, फार्मेसी में वन सेंटर है, रीजनल स्टडीज़ में वन सेंटर है, एजुकेशन में टू सेंटर है। और फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ दिया गया है application form for admission in PhD course, तो ये तो पीएचडी कोर्स वालों के लिए है, तो ये जो न्यू कैंडिडेट्स हैं तो वैसे उनके लिए नहीं है क्योंकि फ्रेंड्स ये डायरेक्ट एडमिशन के लिए है, रजिस्ट्रेशन के लिए। तो ऐसे कैंडिडेट्स जो एग्जेम्प्टेड कैटेगरी हैं तो उनको ये ज़रूर फिल करना होगा। और जो न्यू कैंडिडेट्स हैं जिनका एंट्रेंस एंट्रेंस एग्जाम होना है तो वो इसको उनके लिए इतना ज़रूरी नहीं है, वो फिल कर सकते हैं पर वैसे इतना ज़रूरी नहीं है क्योंकि जो एग्जेम्प्टेड कैटेगरी के हैं फ्रेंड्स तो उनको तो डायरेक्ट फॉर्म फिल करके इंटरव्यू के जरिए एडमिशन होगा, उनको एंट्रेंस एग्जाम से कोई मतलब नहीं है। तो ये दो पेज दिया गया है ये, ये एडमिशन वाले। और इसके अलावा फ्रेंड्स ये जो न्यू कैंडिडेट्स हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनको एंट्रेंस एग्जाम देना है। देखिए दिया गया application form for entrance test for PhD programme year 2024, तो इसमें सारे बॉक्स को फिल कर दीजिएगा फ्रेंड्स। इसके अलावा एक पेज यहाँ भी है, इसको भी फिल कर देना। और यहाँ PhD entrance examination admit card है तो यहाँ फोटो और सारे roll number, subject, name, address of the candidates, name and address सब फिल करके और इसके साथ जो भी डॉक्यूमेंट होंगे फ्रेंड्स, तो जो भी वैलिड डॉक्यूमेंट हैं इसके साथ जो भी लगते हैं तो फ्रेंड्स उसको सेल्फ अटेस्ट करके आप सेंड करना फ्रेंड्स। और इसमें बात करें और अदर इन्फॉर्मेशन दिए गए हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसमें आपको पेमेंट करने के लिए बताएं, ऑनलाइन पेमेंट करना है तो यहाँ देखिए न्यू पेमेंट पर क्लिक करेंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ इंटर मोबाइल नंबर करेंगे, फिर आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगी और ओटीपी आने के बाद फिर आप यहाँ फिल करेंगे और सबमिट करेंगे फ्रेंड्स। इसके बाद यहाँ देखिए कुछ सिलेक्ट करना है, जैसे कि देखिए कैटेगरी है जो अदर से सिलेक्ट करेंगे। इसके अलावा नेम, मोबाइल नंबर सारे को फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ इंटर फीस वन थाउजेंड है। और उसके बाद यहाँ कुछ और दिए गए हैं, वो इतने इंपॉर्टेंट तो नहीं दिख रहे हैं, पर ये सारे फिल करना ज़रूरी है। और मेक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे फ्रेंड्स। इसके बाद देखिए आपकी जो एक हज़ार रुपये तो एप्लीकेशन फ़ीस है, पर जो बीस रुपये है वो आपकी कन्वीनियंस चार्ज है फ्रेंड्स। तो इस तरह आपके टोटल एक हज़ार बीस रुपये पेमेंट होंगे। और यहाँ मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे और इसके अलावा आप जो भी यूज करते होंगे यूपीआई या अदर, तो उससे आप पेमेंट दे सकते हैं। तो इसमें अदर इन्फॉर्मेशन जो दिया गया है फ्रेंड्स, तो वही जो चीज़ बताए हैं इसमें सारी डिटेल्स को दिया गया है। इसमें फ्रेंड्स जो आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा, तो जैसा कि आप मैंने बोला कि फिफ्टी क्वेश्चन होंगे, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव होंगे, यानी कि ट्वेंटी फाइव आपके रिसर्च मेथोडोलॉजी और ट्वेंटी फाइव आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होंगे। तो फ्रेंड्स इसमें आपके टोटल जो होंगे फिफ्टी क्वेश्चन में आपके कोई निगेटिव मार्क नहीं होंगे, आपके सारे जो भी क्वेश्चन करेक्ट होंगे उस पर नंबर दिए जाएंगे। और इसमें दिया गया है फ्रेंड्स जो ओनली एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा वो फिफ्टी मार्क्स का होगा और ऐसे कैंडिडेट्स जो S C S T O B C हैं तो उनको फिफ्टी फोर्टी फाइव परसेंट पर ही वैलिड माना जाएगा। पर जो अदर स्टेट से अप्लाई करेंगे तो फ्रेंड्स उनको क्या होता है कि उनको भी अनरिजर्व कैटेगरी यानी जनरल में काउंट किया जाता है, तो उनको भी फिफ्टी परसेंट पर ही वैलिड माना जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें जो आपके एग्जामिनेशन हो क्वेश्चन होंगे फिफ्टी, तो उसमें आपके टोटल हंड्रेड मार्क्स होंगे, यानी कि पर क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा फ्रेंड्स। और इसके अलावा बात करें यहाँ दिया गया है आपके जो एग्जाम्प्टेड कैटेगरी वाले हैं तो उनकी बात की गई है, तो ऐसे कैंडिडेट्स जो जे आर एफ क्वालिफाइड हैं कैटेगरी वन में हैं, तो फ्रेंड्स वो जे आर एफ या फिर गेट इसके सिमिलर जो भी एग्जामिनेशन है उसको क्वालिफाइड किए हैं तो ओनली इंटरव्यू के जरिए वो एडमिशन ले सकते हैं। और ये कैटेगरी टू वाले हैं तो कैटेगरी टू में है, सॉरी यहाँ कैटेगरी टू दिया है, appointment as assistant professor and admission to PhD only category थी, यानी कि जो ASSISTANT PROFESSOR के लिए भी वैलिड है, यानी कि जो ugc net या फिर C S I R NET इसके सिमिलर जो भी एग्जामिनेशन है उसको क्वालिफाइड है तो वो कैटेगरी टू में आएंगे। और कैटेगरी थ्री में जैसे कि मैंने पहला भी बताया था कि ऐसे कैंडिडेट्स जो नेट भी क्वालिफाइड नहीं है, ओनली पीएचडी के लिए क्वालिफाइड हैं, तो वो भी एंट्रेंस एग्जाम से क्या होंगे, एग्जाम्प्टेड होंगे, वो सभी क्या होंगे फ्रेंड्स, डायरेक्ट इंटरव्यू के जरिए काउंट किए जाएंगे। पर इसमें क्या होगा, जो नेट क्वालिफाइड या फिर पीएचडी के लिए क्वालिफाइड होंगे तो उसमें इनका सेवेंटी परसेंटेज वेटेज बनेगा मार्क्स का, और जो थर्टी परसेंट वेटेज बनेगा फ्रेंड्स वो इंटरव्यू का बनेगा। और जे आर एफ वालों की तो हंड्रेड परसेंट ही आ, क्या होगी, ओनली इंटरव्यू की ही बनेगी। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ दिया गया है the final merit list for above para one sub para two point one shall be prepared with marks obtained by the candidate in entrance examination seventy percent weightage and mark obtained in interview thirty marks, जैसा कि मैंने बताया वही है। और यहाँ देखिए the final merit list prepared for the admission to PhD program shall be valid for one year के लिए ये वैलिड होगा, हमेशा के लिए नहीं फ्रेंड्स है जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। तो देखिए यहाँ दिया गया है the interview board shall consist, क्या क्या कॉन्सिस्ट करेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स कुछ और इन्फॉर्मेशन यहाँ दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स अब चलिए इसकी OFFICIAL WEBSITE पर चलकर बात करते हैं। तो ये है फ्रेंड्स इस यूनिवर्सिटी की OFFICIAL WEBSITE। और फ्रेंड्स जब आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ आपको दिख रही है पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय रायपुर छत्तीसगढ़। और यहाँ इसके हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं जहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ईमेल आईडी दिए गए हैं किसी भी हेल्प के लिए। और फ्रेंड्स देखिए पीएचडी के लिए ऑनलाइन भुगतान प्रक्रिया दिया गया है प्रवेश परीक्षा में प्रवेश हेतु, और पीएचडी के लिए ऑनलाइन भुगतान प्रक्रिया इसकी पीडीएफ दी गई है। और यहाँ देखिए पीएचडी प्रवेश अधिसूचना दिया गया है, पीएचडी के लिए सामान्य प्रवेश परीक्षा के लिए दिशा निर्देश जो दिए गए हैं इन सबको डाउनलोड करके आप एक बार अच्छे से रीड कर लेंगे। और फ्रेंड्स इसकी जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, तो आप वहाँ से इजीली ओपन कर लेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज की इतनी इन्फॉर्मेशन थी, फिर मिलेंगे आपसे न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। Thank you.